हाई फ्रेंस आज मैं आपको श्री तुलसी आयमसी की श्री तुलसी को अन्बॉक्स करके दिखाने वाले हूँ यह देखिए यह है आयमसी की श्री तुलसी जैसे आप इसको देख रहे हैं यह एक आयूर्वेदिक प्रोडेक्ट है और गैनिक है WHO, GMP, हलाल, आयूर्वेदिक डिपार्टमेंट, GMP Certified Company है यह पांच तुलसी की प्लांट का एक्स्ट्राक्ट है यह जैसे कि आप देख रहे हैं इसके खोलने पर जो इसमें पेज आप देख रहे हैं इस पर आप पढ़ भी सकते हैं कि इसमें क्या है लेकिन मैं आपको इसके बारे में विस्तार से बताती हूँ यह बनी है पांच प्रकार की तुलसी से शाम तुलसी, विश्नो तुलसी, राम तुलसी, बन तुलसी और निम्ब तुलसी इन पांच प्रकार की तुलसीयों का मिश्रन है यह IMC की श्री तुलसी ये हमें किस तरह से लाब पहुचाती है ये हमारे मेमरी को बढ़ाती है इम्मुनिटी को बढ़ाती है ये हमारे कई रोगों को लड़ती है और इंफेक्शन जो होता है हमारे शरीर में उससे भी लड़ती है और हमारे शरीर में से टॉक्सिन फाल्टू के प्रोडेक्ट होते हैं उसको बाहर निकलती है हमारे मेमरी को इंप्रू करती है और पानी में मौजुद बैक्टीरिया, वाइरेस इन सब को मारती है अब आप देखती हैं कि इन दो स्टील की प्लेटों में मैंने तेल की कुछ बूंदे डाली है ये आके एक तरह की चर्बी है जो हमारे शरीर में जमी है इस तेल की चिकनाहट की तरह इसी लिए मैंने इस तेल को इस प्लेटों में डाला है ये तेल की तरह ही चर्बी हमारे शरीर में जमी हुई होती है जो फैट बनती है जिससे की हमारा वजन बढ़ता है ये जमने के कारण ही हमारा वजन जो है ज्यादा होता है और हम मोटे लगते हैं अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालूंगी ये देखिए मैंने इसमें पानी डाला है इसमें और इसमें और अब इसके अंदर मैं कुछ बूंदे श्री तुलसी की डालूंगी मैंने इसके अंदर श्री तुलसी क्यों डाला है क्योंकि श्री तुलसी हमारे वजन को घटाने में मदद करती है ये किस तरह से काम करती है इसको प्रूब करने के ले ही मैंने ये डेमो आपके सामनी किया है ये सिर्फ वजन को ही नहीं कटाती है ये हमारे बदन में मौजुद गले में जो इन्फेक्शन होता है उसको भी ये तूर करती है डाइबेटिक्स के रोगों में काम करती है मधुमे के रोगों में काम करती है बीपी के रोगों में काम करती है मोटापे के रोगों में काम करती है अब मैं इसको हिलाऊंगी ताकि ये पूरी तरह से गुल जाए इस पानी में ये श्री तुलसी अब इसको थोड़ी देर के लिए हम ऐसे ही रहने देते हैं हम श्रीर तुलसी को काम करने देते हैं इस समय में हम इस श्रीर तुलसी के बारे में और बताती हूँ मैं आपको ये हमारे शरीर में मौजुद 200 प्रकार की बिमारियों को लड़ने में मदद करती है जैसे कि अगर हमारे पेट में कीडे हो तो इसको वो नश्ट करती है और हमारे डाइजेशन को इंप्रू करती है हमारे मेमरी को भी ये इंप्रू करती है ये मैंने आपको पहले भी बताया था और किसी को सर्दी, जुखाम, खासी, एलर्जी हो तो उसको भी ये ठीक करती है लेकिन ये थोड़ा समय लगता है इसको काम करने में क्यों तो आयूरिदिक चीजे जो होती है समय लेती है काम करने के लिए लेकिन जब काम करती है तो वो चर से ही उसको नश्ट कर देती है इसलिए इसको थोड़ा समय लगेगा आप थोड़ा निश्चिन्थ होके वेड कीजिए जैसे कि आप देख रहे हैं इस प्लेटों में मौजुद जो पानी है उसको मैं इस लोटे में खाली करूंगी एक और खास बात श्री तुलसी की श्री तुलसी मूँ में मौजुद दुर्गंद को भी नस्ट करती है अब मैं इस पानी को जैसे कि आप देख रहे हैं इस लोटे में खाली कर दूंगी ताकि आपको पता लगे कि यह जो चिकनाहट इस प्लेट में मौजुद थी इसने कैसे बाहर निकाला और उसी तरह से यह जो हमारे शरी में जमी चिकनाहट फैट चर्वी है उसको यह बाहर निकालती है इस प्लेट में देखिए, कितनी चिकनाहट दिख रही है, क्यों तो इसमें श्री तुलसी नहीं थी, इसमें खाली पानी ही था, देखिए, कितनी चिकनाहट है इसमें, और अब इस दूसरे प्लेट में देखिए, कि इसमें कितनी चिकनाहट कम है, क्यों तो इसमें श्रीत तुलसी की पांच बुंदे थी यह देखिए आपको कम दिख रही है इसमें यह इस तरह से हमारे शरीर में से थोड़ा-थोड़ा करके चर्भी को गला कर बाहर निकालती है यूरीन के त्रू से और टॉयलेट के त्रू से और आप इस प्लेट में देख भी सकते हैं कि इन दोनों प्लेटों में कितना फरक है प्लीज सब्सक्राइब कीजिए